पूर्व सीएम उमा भारती रविवार को राम मंदिर आंदोलन को लेकर बात की। बातचीत के दौरान कई बार उमा भारती भावुक भी हो गई। इस दौरान उन्होंने राम राज्य की परिकल्पना पर बात की, साथ ही अधिकारियों के बहाने पूर्व के कुछ सीएम पर निशाना साधा। वहीं नए नवेले सीएम को नसीहत दी है। उमा भारती ने कहा कि कलेक्टर आज की तारीख में सीएम की पत्नी के सामने हाथ जोड़े खड़े रहते हैं। उमा भारती ने कहा कि मैंने कलेक्टर को देखा है कि मुख्यमंत्री की पत्नी के सामने हाथ जोड़कर खड़े हैं। पूर्व सीएम ने कहा कि मैंने आईजी, डीआईजी जैसे तमाम अधिकारियों को पत्नी के सामने खड़े देखा है। इसके साथ सरकारी बंगलों में रेनोवेशन पर भी उन्होंने हमला किया है। उमा भारती ने कहा कि सीएम और मंत्रियों की पत्नी को देखा है जिनके पास बैठने की खाट नहीं होती, वह डिजाइनिंग वाले सोफे मंगवाते हैं। यही नहीं, पूर्व सीएम ने मुख्यमंत्री आवास के रेनोवेशन को लेकर भी सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि एक सीएम घर को खाली कर जाता है, दूसरा आने से पहले उस पर करोड़ों रुपए खर्च करता है। उन्होंने कहा कि सीएम mohan yadav हमसे मिलने आए थे, हमने उनसे कहा कि तुम ऐसा मत करना, बहुत होगा तो पुताई करवा लेना। उन्होंने मुझे आश्वासन दिया कि मैं बंगले रेनोवेशन पर खर्च नहीं करूंगा। पूर्व सीएम ने प्रधानमंत्री ऑफिस का उदाहरण देते हुए कहा कि पीएमओ के अधिकारी पुराने टेबल कुर्सी पर काम करते हैं, मैंने देखा है, हमें प्रधानमंत्री से सीखना है। उन्होंने कहा कि अगर बहुत ज्यादा शौक है तो अपने पैसे खर्च करें। उमा भारती ने अपने पड़ोसी ज्योतिरादित्य सिंधिया का उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि सरकारी बंगले को ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने रेनोवेट कराया है, लेकिन अपने खर्चे पर। शिवराज की अनदेखी वाली बातों पर उमा भारती ने कहा कि भाजपा उन्हें परेशान नहीं कर रही है, ऐसी चीजें होने पर स्वाभाविक है जो कि होता है। मेरे साथ भी हुआ था, हमें बुलाने पर पार्टी से कार्यकर्ताओं को निकाल दिया जाता था। इसके साथ ही उमा भारती ने कहा कि वह अयोध्या जाएंगी, 17 से 21 जनवरी के बीच कभी भी चली जाऊंगी। इसके साथ ही मैं अपने गांव भी जाऊंगी। इसके साथ ही पूर्व सीएम ने राहुल गांधी की यात्रा पर हमला किया। उन्होंने कहा कि भारत टूटा कहाँ है कि वह जोड़ रहे हैं, उनको जोड़ना है तो पीएके को भारत से जोड़ें, वह भारत से अलग है। राम मंदिर के बाद अब देश को राम राज्य की ओर ले जाएंगे, देश रा-, राममय हो गया है। पूर्व सीएम ने कहा कि देश में महिला बच्चों की सुरक्षा हो, पढ़ाई, स्वास्थ्य हो, हर व्यवस्था अच्छी हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को राम राज्य की ओर ले जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राम राज्य लाना तो सबके साथ आना होगा, किसी एक प्रयास से राम राज्य नहीं आएगा। तो यहाँ पर सरकार को लेकर कई बड़े उन्होंने हमले करे, साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उन्होंने यहाँ पर mohan yadav को भी बड़ी नसीहत दी है।